उम्म नमः शिवाय हर हर महादेव ये बेहध ही खास सुमवार है आज के दिन यानि की 27 तारीक को जो लोग भी शिव जी की अराधना इस प्रकार से करते हैं जो कि हम आपको विधी बताने जा रहे हैं तो जिवन से सभी परेशानिया दूर हो जाती हैं सभी कश्ट मिट जाते सावन का ये सुमवार बेहध ही खास है आए पहले पुजा विधी जानते हैं फिर इसके बाद जानेंगे हम सभी कि इस दिन कौन से खास मंत्र का जाप आपके लिए शुव रहेगा सावन सुमवार सबसे पहले ब्रत की पुजा विधी जान लिजे सबसे पहले तो सुबह इसके बाद इसनान ध्यान कीजे और स्वक्ष हो जाए बिल्कुल इसके बाद साफ कपड़े पहनिए यानि कि पहले से आपने साफ जो कपड़े रखे हैं या न्यू कपड़े रखे हैं उसको आज के दिन पहनिए और इसके बाद पुजन स्थान की सफाई कर लिजे गंगाजल मिला लिजे पानी में जल पातर में पानी ले लिजे उसमें गंगाजल थोड़ा सा मिला लिजे इसके बाद दाहिने हाथ में जल ले करके सावन सुमवार वरत पूजा का संकल्प कर लिजे इसके बाद उम नम शिवाय मंतर का उचारान करते हुए भगवान शिव सं पूल सफेद चंदन भांग धतूरा गाय का दूध धूप पंचामरित सुपारी ये सभी अच्छे से अर्पित कीजिए इसके बाद कम से कम 12 बिलपत्र शिव जी को जरूर चढ़ाएं बिलपत्र चढ़ाते समय उम्नमह शिवाय नमह शिवाय मंत्र का जाप जरूर करते रहें अब उम्नमह शिवाय मंत्र से परवती जी का खोडशो पचार पूजन कीजिए इसके बाद शिव चालीसा का पाठ कीजिए इसके बाद वरत कथा सुनिए ये सभी इस चैनल पर उपलब्ध है आप चाहें तो आपको आता है तो पढ़ सकते हैं डैरेक्ट नहीं तो इस चैन ये वरत केवल आपको भोजन का नहीं बलकि विचारों का डिजिटली हर तरह से करना चाहिए यानि कि बहुत अच्छा होगा कि अगर इस ओमार आप फून देखें फून से दूरी बना लें इसके बाद खाना से तो ऐसे ही आप फास्ट कर ही रहे हैं बोलने की भी बहुत कम कोशिस करें जितनी जरूरत हो बिल्कुल उतना ही बोले तो हर तरीके से डिटॉक्सिफिकेशन हो जाएगा आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा संध्या के समय शिव पुरान का पाठ कीजिए और संध्या आर्ती कीजिए इसके बाद प्रसाद वित्रित कीजिए और स्व में व्रत न करने की भी सलाह दी गई है जो कि हमने इस चैनल पर बताया हुआ है कि कौन कौन सी ऐसी स्थिती होती है जब व्रत करने से परहेज करना चाहिए तो नियमों का पालन करें जैसे कि बहुत विमार हूं या बच्चा हो तो उस स्थिती में नहीं देखा जाता है वि कमेंट जरूर किजिए मुझे बहुत खुशी मिलती है फिलहाल भी दा लेते हैं आज की इस वीडियो से जुड़ेंगे नई वीडियो में तब तक आप सभी खुश रहें स्वस्त रहें प्रेम से कमेंट में जरूर लिखें ओम नमाश्यवाय हर हर महादेव